चलिए आज हम लोग देखते हैं Companies Act में Objectives, definition and nature of company के बारे में। एलएलबी सेकेंड ईयर आपको ये पढ़ना है Companies Act को, और मैं Dr. Rakesh Kumar आज आपको बताऊंगा कि कंपनी के, सबसे पहले हम देखेंगे कंपनी के मीनिंग्स क्या हैं, मीनिंग ऑफ द कंपनी। अगर हम मीनिंग ऑफ द कंपनी के बारे में देखने जाएं तो जैसे कि आप कंपनी जो वर्ड है कंपनी, ये कंपनी दो वर्ड के मिलने से बना है, कॉम जोड़ पेनिस। कॉम जोड़ पेनिस मतलब कॉम मीन्स टुगेदरनेस, टुगेदरनेस साथ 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 साथ। पेनिस का मतलब होता है ब्रेड, ब्रेड मतलब रोटी, मतलब साथ साथ रोटी के लिए मिलना, लाभ कमाने के लिए जब हम कई लोग एक साथ आते हैं तो वो एक कंपनी का निर्माण करते हैं। कहा जाता है कि पुराने समय में बहुत पहले जब लोग कभी पार्टी में इकट्ठा होते थे, किसी भोज पे आमंत्रित होते थे, तो वहाँ पे बिजनेस की बातें किया करते थे और उस बिजनेस की बातों में वो आपस में मिलकर के काम करने के बारे में बात करते थे। तो इस तरीके से अगर अकॉर्डिंग टू वर्ड, कंपनी के वर्ड देखें तो कॉम जोड़ पेनिस एक साथ आकर के लाभ कमाने के उद्देश्य से जब कुछ बहुत सारे लोग एक एक साथ इकट्ठा होते हैं, हाँ, तो वो क्या कहते हैं, वो कंपनी का निर्माण करते हैं। लेकिन हम जो पढ़ रहे हैं वो है क्या, Companies Act 2013। Companies Act 2013 में जो कंपनी की परिभाषा दी गई है अकॉर्डिंग टू Companies Act 2013, वो दी गई है सेक्शन 220 में। सेक्शन 220 क्या कहता है? सेक्शन 220 कहता है, अगर सेक्शन 220 कहता है company means a company incorporated under this act और under any previous company law. Way company का मतलब वह कंपनी जो ये जो 2013 का एक्ट है उस एक्ट से या इसके पहले के जो लॉ हैं कंपनी के बारे में उस लॉ के द्वारा या और भी किसी लॉ के द्वारा जो उसका निर्माण किया गया है वो क्या है, वो कंपनी है। Companies Act 2013 क्या है? कंपनी मीन्स, जो सेक्शन 220 कहता है, company means a company incorporated under this act, मतलब 2013 के जो एक्ट है उससे किसी कंपनी का निर्माण हुआ हो, या under any, under any previous company law, या किसी पहले के, जैसे कंपनी एक्ट 1956 जो इससे प्रीवियस लॉ था, उसके पहले जो लॉ थे उसके अंतर्गत जिसका भी निर्माण हुआ है वो सब क्या है, वो सब कंपनी है।
चलिए अब हम देखते हैं कि Companies Act जो 2013 जिसको हम लोग पढ़ रहे हैं, वो, वो उसकी एप्लीकेबिलिटी कहाँ है, अप्लाई कहाँ होता है। तो इसके लिए हमें देखना होगा कंपनी एक्ट का सेक्शन वन। Companies Act का सेक्शन वन के, के इसमें बताता है कि वो जो Companies Act 2013 है वो किस किस कंपनियों पे अप्लाई होता है। तो the provisions of this act is applied to, आप इसमें देखेंगे तो एक है जो हम लोगों ने अभी देखा रजिस्टर्ड अंडर Companies Act, जो रजिस्टर्ड हैं, जो कंपनी क्या है, रजिस्टर्ड है Companies Act के अंतर्गत या किसी एनी प्रीवियस लॉ के अंतर्गत। कोई भी कंपनी जो कंपनी एक्ट 2013 या किसी पहले के लॉ के अंतर्गत रजिस्टर्ड है, वो सब क्या है, उन सबों पे ये Companies Act 2013 अप्लाई होगा। इंश्योरेंस कंपनी, जितने भी इंश्योरेंस कंपनी हैं वो क्या, वो भी कंपनी है। हम L I C, life insurance corporation of India, ये सब क्या है, कंपनी है। बैंकिंग कंपनीज, बैंकिंग कंपनीज जो बैंकिंग, बैंकिंग के क्षेत्र में काम कर रहे हैं वो क्या है, कंपनी है। इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड, इलेक्ट्रिसिटी, इसके लिए भी बहुत सारी कंपनियां काम कर रही है, ये सब क्या है, ये कंपनी है। स्टैट्यूटरी बॉडी, बहुत सारी कंपनी ऐसी होती है जिस, जिसको पार्लियामेंट में एक स्पेशल एक्ट ला करके बनाया जाता है और इस स्पेशल एक्ट के द्वारा पार्लियामेंट में उसको, उसको बनाया जाता है और ये सारी कंपनी की तरह काम करते हैं। जैसे, जैसे आप देख लीजिए UTI, unit trust of India, ये क्या है, ये कंपनी है। इसको स्पेशल, अ, कानून के द्वारा स्पेशल पार्लियामेंट में एक एक्ट ला करके और इनके लिए इनको बनाया जाता है। इस पे भी कंपनी एक्ट 2013 जो है वो क्या होगा, कंपनी एक्ट 2013 इस पे भी लागू होगा। दूसरा है notified body corporate by government. बहुत सारे ऐसे विंग्स हैं जिसको गवर्नमेंट नोटिफाइड करती है और ये जो बॉडीज हैं ये बॉडी ठीक उसी तरीके से काम करते हैं जैसे कंपनियां काम करती हैं। और इनके सारे, जैसे ये क्या करती है, ये बॉन्ड इशू करती है, पब्लिकली बॉन्ड इशू करती है, हाँ, और सारे काम कंपनी की तरह करती है। जैसे N H A I, national highway authority of India, जैसे R B I, reserve bank of India, SEBI, security exchange board of India, ये सारे क्या है, ये सारे क्या है, ये सारे कंपनी हैं, कंपनी का एक्ट, सॉरी, ये सारे कम, इन सारों पे क्या होगा, ये कंपनी एक्ट 2013 लागू होगा। क्यों? क्योंकि इन सब सारे के पे कंपनी की तरह ही ये काम करती है और आपके सेक्शन वन में ये स्पष्ट इसका मेंशन कर दिया गया। तो Companies Act 2013 अप्लाई होता है, कहाँ होता है, रजिस्टर्ड अंडर Companies Act के अंतर्गत, जो रजिस्टर्ड है कंपनी के रूप में इस एक्ट के द्वारा या इसके पहले एक्ट के द्वारा, या जो इंश्योरेंस कंपनीज हैं, जो बैंकिंग कंपनी हैं, जो इलेक्ट्रिसिटी के कंपनीज हैं, स्टैट्यूटरी बॉडी जो स्पेशल पार्लियामेंट में एक्ट ला करके जो बनाई गई कंपनियाँ हैं वो, या फिर नोटिफाइड बॉडी कॉर्पोरेट जैसे N H A I, R B I, SEBI. अब हम देखते हैं कि कंपनी के ये तो डेफिनेशंस थे, कंपनी अप्लाई कहाँ कहाँ होती है, लेकिन 2013 एक्ट जो है, इस एक्ट को लाने के Objectives क्या थे, क्यों लाया गया इस एक्ट को? What are the objectives of the Company Act? Objectives of the Company Act 2013। ऐसे तो बहुत सारे Objectives हैं, लेकिन मोटे-मोटे तौर पे देखें तो जो कंपनी को लाने के object to make simplicity in formation of company, company का जो निर्माण किया जाए उसके निर्माण में बहुत ज़्यादा कठिनाइयाँ ना आए, कंपनी का निर्माण आसानी से हो सके, उसको और आसान किया गया कंपनी के निर्माण करने को। क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ जब तक इकोनॉमी डेवलप नहीं होगा हम उसके लिए प्रोग्रेस नहीं कर पाएँगे। इकोनॉमी के डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी है अधिक से अधिक कंपनियाँ हमारे यहाँ काम करें, और अधिक से अधिक कंपनियों को काम करने के लिए ज़रूरी है कि उसके फॉर्मेशन में कोई ज़्यादा कठिनाई नहीं आए। तो उसके लिए ज़रूरी था कि कंपनी के जो एक्ट है उसमें कुछ बदलाव किए जाएं और उसको आसान किया जाए, सिंपल सिंपल किया जाए कंपनी का फॉर्मेशन। तो इसके लिए कंपनी का फॉर्मेशन सिंपल करने के लिए इसको लाया गया। टू रिकॉग्नाइज्ड, दूसरा है to recognised various new concept, कुछ नए कॉन्सेप्ट भी इसमें ऐड किए गए, बहुत सारे न्यू कॉन्सेप्ट ऐड किए गए। लेकिन जैसा हम लोग देखते हैं कि किसी भी कंपनी के निर्माण के लिए अगर कोई प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का हम निर्माण करना चाहते हैं, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी, तो इसमें कम से कम कितने लोग चाहिए होते थे? टू पर्सन, कम से कम दो लोग पर्सन चाहिए होते थे। लेकिन अब अगर कोई कंपनी का निर्माण करना चाहता है तो one person, one person company भी निर्माण कर सकता है, जिसको हम लोग आगे देखेंगे, इसके बारे में पढ़ेंगे कि ओपीसी क्या है। वन पर्सन कंपनी के भी अब निर्माण किए जा सकते हैं, वन पर्सन कंपनी के भी निर्माण किए जा सकते हैं। तो इस तरह से कुछ न्यू कॉन्सेप्ट लाए गए इसमें। तीसरा, टू इंक्रीज पेनाल्टी प्रोविजंस। पहले के जो कंपनी एक्ट थे पुराने 1956 से चले आ रहे थे, उसमें अगर कोई कंपनी, चूंकि कंपनी समाज से, इसी समाज से पैसा लेती है, पैसा लेकर के काम करती है, इसी सोसाइटी में रह के वो लाभ कमा रही होती है, तो ये उसका कंपनी का ये दायित्व बनता है कि वो अपने काम को सही तरीके से करे। और कंपनी अगर इस बीच कुछ ऐसे काम करती है जो विधि विरुद्ध हो, फ्रॉड करती हो, तो वैसी स्थिति में उस पर पेनाल्टी लगाया जाता है। पेनाल्टी जो पहले लगे हुए थे, पहले के एक्ट में जो लगे हुए थे, वो बहुत छोटे पेनाल्टी थे। आज कंपनियाँ करोड़ों के काम कर रही हैं और उसमें बड़े-बड़े डिफ़ॉल्ट होने पे सौ, दो सौ रुपये, चार सौ रुपये, पाँच सौ रुपये ऐसे पेनाल्टीज थी। तो उसको बढ़ाना, उसकी प्रोविजंस भी लाना इस कम, इस उद्देश्य था इस कंपनी, नया कंपनी एक्ट लाने के पीछे। 2013 जो कंपनी एक्ट लाया गया उसमें ये भी डाले गए। अगला है to set up new statutory body. Company act 2013 लाने के पीछे एक ये उद्देश्य भी था कि चूंकि बिजनेस बढ़ रहे हैं, इकोनॉमी के डेवलपमेंट के लिए नए नए कंपनियों का आना, अधिक से अधिक कंपनियों का आना बहुत आवश्यक है, तो उसके कार्य को देखने के लिए, उस पर नज़र रखने के लिए ये जो बॉडी है इनकी इनकी स्थापना भी होनी चाहिए। और ये स्थापना करने के उद्देश्य से इससे संबंधित नियम, इससे संबंधित जो एक्ट हैं वो भी इस कंपनी एक्ट 2013 में लाए गए। जैसे किस तरह की स्थापना, जैसे रजिस्ट्रार ऑफ द कंपनीज, क्या चाहिए था, ये था R E registrar of companies. Registrar of company क्या करता है, रजिस्ट्रार ऑफ द कंपनी जो है वो किसी भी कंपनी का इंफॉर्मेशन रखता है, कंपनी को को क्या करता है, परमिशन देता है उसको काम रखने करने के लिए, उसको इनकॉर्पोरेट होता है, उसके उसका उसके रजिस्ट्रेशन इसके यहाँ होते हैं, तो रजिस्ट्रार ऑफ द कंपनी का लाया जाना जरूरी था। दूसरा है ministry, ministry of corporate affairs, ministry of corporate affairs. अभी आप देख रहे होंगे जितने भी जैसे भारत सरकार में हर विभाग के लिए जो मुख्य मुख्य विभाग हैं उनके अलग-अलग मंत्रालय हैं। रेलवे का अलग मंत्रालय है, वित्त मंत्रालय है, होम अफेयर्स हैं, हाँ, रक्षा मंत्रालय है। तो उसी तरीके से कंपनी के अफेयर्स को, कंपनी के मामले को देखने के लिए, जो व्यावसायिक मामले हैं उनको देखने के लिए क्या हुआ, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स हैं। इनके पास सारी जानकारियाँ होती है, सारी कंपनीज के बारे में इनके यहाँ सारे रिकॉर्ड होते हैं और वो वहाँ से इन पे नज़र रखते हैं। तो इसकी स्थापना की गई। कंपनी के बहुत सारे कंपनी के मामलों को सुलझाने के लिए, जो सिर्फ कंपनी के मामलों को देखेगा उसके लिए national company law tribunal, national company law tribunal की स्थापना की गई। अब हर एक मामलों अगर कोर्ट में जाएंगे, जो रेगुलर कोर्ट हैं वहाँ जाएंगे, तो फिर इस कंपनी के मामलों में काफ़ी समय लग जाएगा देखने में और कंपनी के कार्यकाल रुक जाएंगे, और कंपनी के कार्यकाल रुक जाएंगे तो इकोनॉमी पे उसका असर पड़ेगा। तो इसके लिए अलग से एक ट्रिब्यूनल बनाया गया, एक तरह से एक क्वासी जुडिशियल बॉडी के रूप में काम करती है।
तो ये जो नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल है वो क्या करता है, सिर्फ कंपनी के मामलों को देखता है, कंपनी के जो आपसी विवाद हैं, आपसी झगड़े हैं, उसको सुलझाने का काम करता है। और रीजनल डायरेक्टर की स्थापना, रीजनल डायरेक्टर बनाया गया। रीजनल डायरेक्टर क्यों? देखिए, बहुत सारे कंपनी के ऐसे मामले होते थे जिसके लिए कंपनी को सीधा सेंट्रल गवर्नमेंट से टच में रहना पड़ता था, सेंट्रल गवर्नमेंट से परमिशन लेना पड़ता था, और ऐसे में काफ़ी समय भी बीत जाता था। इससे भी हमारे कामकाज पे असर पड़ता था। कंपनी को इन परेशानियों से बचने के लिए हर रीजन में डायरेक्टर बनाया गया। अब ये रीजन डायरेक्टर क्या है? रीजनल डायरेक्टर क्या है? सीधे सेंट्रल गवर्नमेंट के का एक तरह से डेलीगेशन, पावर डेलीगेट कर दिया गया इसको। वो अब आप यहाँ से काम करवा सकते थे। जैसे if you want to transfer the company, if you want to transfer the regional office, हाँ, company regional office from one state to another state. आप चाहते हैं कि आप अपने रीजनल ऑफिस को एक स्टेट में दूसरे स्टेट ट्रांसफ़र करें, तो उस समय क्या होता था, आपको, आपको जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उससे परमिशन लेना पड़ता था। बट now क्या है, अब क्या है, अब you can go to the regional director and get the permission. आप यहाँ से वो परमिशन ले सकते हैं और परमिशन लेकर के ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो ये एक ईजी किया गया उसके करने के लिए। ये तो, ये तो थी कंपनी के Objectives 2013 के निर्माण के लिए। अब थोड़ा सा देख लें कि ये जो कंपनी लॉ 2013 आया, कंपनीज, Companies Act 2013 लाया गया, ये कंपनी थर्ड एक्ट 2013 लाया गया था। इसके बारे में थोड़ी जानकारी आप ले लीजिए। वो लाया गया था J J Irani committee. J J Irani committee के बनाया गया था और उनके सिफारिश पर इस Companies Act 2013 को 29 अगस्त 2013 को इसको राष्ट्रपति से क्या मिला, राष्ट्रपति से इसकी सहमति मिली और 29 अगस्त 2013 को कंपनी एक्ट क्या हो गया, ये राष्ट्रपति का सहमति पाया। इसके बाद 12 सितंबर, 12 सितंबर देखना दीजिएगा, 12 सितंबर 2013 को Companies Act के सबसे पहले क्या हुए, 95 जो एक्ट थे, सेक्शन थे, वो नोटिफाइड हुए, 95 सेक्शंस। Companies Act उनतीस अगस्त को क्या हुआ, राष्ट्रपति से इसकी अनुमति मिली। 12 सितंबर 2013 को 95 एक्ट सेक्शन, 95 सेक्शन, इसके सारे सेक्शन एक साथ क्यों नहीं शुरू किए गए? देखिए, कंपनियां तो शुरू से चली आ रही थी। अगर Companies Act 2013 के सारे सेक्शंस को एक साथ बदल दिया जाता, एक साथ उसको चेंज कर दिया जाता, एक साथ लागू कर दिया जाता, तो जो कंपनी काम कर रहे हैं उसमें उनकी, उनके मैनेजमेंट में, उनकी व्यवस्था करने में बहुत सारी दिक्कतें आती। इसलिए धीरे-धीरे करके इन सेक्शंस को क्या किया गया, नोटिफाइड किया गया और वो उनको लाया गया। ये जो कंपनी एक्ट है, ये कंपनी एक्ट, ये Companies Act जो है, Companies Act 2013 whole India, whole India, सारे भारत पे लागू होती है Companies Act 2013। तो ये था आपका कंपनी एक्ट के बारे में एक नट एंड सेल जानकारी कि कंपनी के क्या डेफिनेशंस हैं, कंपनी के क्या Objectives हैं। अब कंपनी के नेचर ऑफ द कंपनी, इसको हम लोग अगले सेगमेंट में देखेंगे, क्योंकि अगर उसको हम लोग यहाँ देखेंगे तो वो काफ़ी बड़ा हो जाएगा और फिर, फिर वो डाउनलोड होने में काफ़ी दिक्कतें आ रही हैं। तो हम लोगों ने इसमें ये देखा कंपनी के मीनिंग के बारे में, कंपनी एक्ट जो है वो उसके, उसकी परिभाषा कंपनी एक्ट में क्या दी गई है, कंपनी एक्ट जो है section according to section one company act कहाँ कहाँ अप्लाई होता है, और कंपनी एक्ट 2000 लाने के Objectives क्या थे। हाँ, तो ये that's all, thank you.